राश्टिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत के केंद्रिये शैक्षिक प्राध्योगी की संस्थान द्वराप्रस्तु थे धनी कारेक्रमों की शंखला क्या है हमारे चारों ओर क्या है हमारे चारों ओर भूगोल शिक्षन के कारेक्रमों की शंखला के अंतरगत अब प्रस्तु थे उच्चतर माध्यमिक कक्षा के चात्रों हे तु एक वारता वारता का यह कारेक्रम NCERT दोरा प्रकाशित भूगोल की पाठ्य पुस्तक भारत लोग और अर्थ विवस्था में संकलित पाठ पर आधारित है वारता का शीर्षक है अध्योगिक समूहन मुंबई पूने अध्योगिक प्रदेश यह प्रदेश थाने से पूने तथा नाशिक और शोलापुर के निकटवर्ती जिलों में विस्त्रित है इनके अलावा भी कोलाबा, एहमत नगर, सतारा, सांगली और जलगाउं जिलों में भी और द्योगिक विकास बहुत तेजी से हुआ है इस प्रदेश का विकास मुंबई में सूती वस्त्र उद्योगों की अवस्थिती के साथ ही प्रारंभ हुआ मुंबई में सूती वस्त्र उद्योग के स्थाने करण के लिए अनुकूल दशाएं थी 1879 में स्वेज नहर के खुल जाने के बाद मुंबई के पत्तन के विकास को प्रोच साहन मिला मशीने और उद्योगों के लिए अन्ने आवशक सामान इसी पत्तन के द्वारा आयात किया जाता था इस उद्योग की आवशकता पूरी करने के लिए पश्मी खाट प्रदेश में जल विद्यूत का विकास किया गया था सूती वस्द्र उद्योग के विकास के साथ ही रसायन उद्योग भी विकसित हो गया मुंबई हाई में पेट्रोलियम की खोच और उत्पादन शुरू होने से तथा परमाणू बिजली खर से अतिरिक्त बिजली की उपलब्धी से इस प्रदेश में उद्योगों के लिए और भी आकशन पड़ गया सूती वस्द्र उद्योग के अलावा यहां इन उद्योगों का संकेंद्रन है इंजिनीरिय का सामान, पेट्रोलियम परिशकरण, पेट्रो रसायन, चमडा, कृत्रिम तथा प्लास्टिक की वस्तुवें, रसायन, औशधियां, उर्वरक, बिजली का सामान, जलिया निर्माण, इलेक्ट्रोनिक्स, सोफ्ट्वेर और खादे प्रसंसकरण उद्योग इस प्रदेश के प्रमुख औध्योगी केंद्र ये हैं मुंबई, कोलाबा, कल्यान, ठाने, ट्रामबे, पुने, पिमपरी, नासिक, मनमांध, शोलापुर, एहमदनगर, सतारा और सांगली हुगली औध्योगिक प्रदेश यह हुगली नदी के दोनों किनारों पर उत्तर में बंस वेरिया से दक्षिड में बिड़ला नगर तक 100 किलोमीटर की दूरी में विस्त्रित है इसके पश्चिम में मिदनापूर में भी उद्योग विकसित हो गए हैं कोलकाता, हावडा इस प्रदेश का हृदेस थल है इसके विकास में एतिहासिक, भोगुलिक, आर्थिक और राजनेतिक कारकों का बहुत बड़ा योगदान है इसका विकास 1662 से 1694 अर्थात सत्रवी शाताबदी के अंतिम भाग में हुगली पर नदिये पत्तन के विकास के साथ ही हुआ कोलकाता देश के अग्रणी केंद्र के रूप में विकसित हो गया आगे चल कर कोलकाता, रेलमार्गों और सडकों द्वारा आंतरिक भागों से भी जुड़ गया इस ओध्योगिक प्रदेश के विकास में ये कारक सहयक रहे हैं असम और पश्रिम बंगाल की उत्तरी पहाडियों पर चाय के बागानों का विकास प्रारंब में नील के प्रसंसकरण तथा बाद में जूट के सामान के निर्मान दामोदर घाटी कोईला क्षेत्रों के तथा छोटा नाकपुर पठार के लोह आयस्क के भंडारों की खोज बिहार, पूर्वी उत्तर प्रदेश और उडिसा के सघन बसिक खेत्रों से सस्ते श्रामिकों की उपलब्धी ने भी इस प्रदेश के विकास में योगदान दिया है 1773 से 1912 में अंग्रेज कालीन भारत की प्रथम राजथानी होने के कारण कोलकाता में अंग्रेजी पूंजी के मिलने में बड़ी सुविधा थी 1855 में रिश्रा में जूट की पहली मिलके स्थापित होने के साथ ही इस प्रदेश में आधुनिक और द्योगिक समूहन के युग का सूत्रपाथ हुआ जूट उद्योग के साथ ही सूती वस्त्र उद्योग का भी विकास हुआ इस प्रदेश के प्रमुक उद्योग हैं कागज इंजिनेरी, वस्त्र उद्योग की मशीने, बिजिली का सामान, रसायन, औशधियां, उर्वरक और पेट्रो रसायन कोना नगर में हिंदुस्तान मोटर्स लिमिटेट का कार खाना, तथा चितरंजन में रेल के डीजल इंजन बनानी का कार खाना, इस प्रदेश के पहचान के प्रमुक चिन हैं हल्दिया में पेट्रोलियम परिशकरण शाला की स्थापना से विवित प्रकार के उद्योगों के विकसित होने में सुविधा मिली है इस प्रदेश के प्रमुक और द्योगिक केंद्र हैं कोलकाता, हावडा, हल्दिया, सीरामपुर, रिश्रा, शिबपुर, नैहाटी, काकिनाडा, शामनगर, तीटागर, साधपुर, बजबज, बिल्लानगर, बंसदेरिया, बेलघरिया, त्रिवेणी, हुगली, बेलूर, इत्यादी अन्ने प्रदेशों की तुल्ना में इस प्रदेश के और द्योगिक प्रगती धीमी पड़ गई है जूट उद्योग में मन्दी भी इसके लिए जिम्मेदार कारकों में से एक है बंगलोर, तमिलनाड और द्योगिक प्रदेश स्वतंत्रता के बाद की आवधी में इस प्रदेश का और द्योगिक विकास बहुत तीवर गती से हुआ है सन 1960 तक उद्योग बंगलोर, सेलम और मदुरई जिलों तक ही सीमी थे लेकिन वे अब विलुपूरम जिले को छोड़ कर तमिलनाडु के सभी जिलों में फैल गए हैं ये प्रदेश कोईला क्षेत्रों से दूर हैं अतहा इस प्रदेश का विकास 1922 में निर्मित पाईकारा जल विद्यूत सयंत्र पर निर्भर है कपास उत्पाद क्षेत्र होने के कारण सबसे पहले सूती वस्त्र उद्योग ने यहां अपनी जणे जमाई सूती वस्त्र कारखानों के साथ करगा उद्योग का प्रसार बड़ी तेजी से हुआ अनेक भारी इंजीनियरी उद्योग बंगलावर में संकेंद्रित हो गए हैं विमान, घडिया, मशीनी उपकरण, टेलीफोन और भारत इलक्ट्रोनिक्स इस प्रदेश की प्रमुख पहचान हैं इस प्रदेश के प्रमुख उद्योग हैं वस्त्र, रेल के डिब्बे, डीजल इंजिन, मोटर, रेडियो, इंजीनियरी की हल की वस्तुमें, रबड की वस्तुमें, दवाएं, एल्यूमेनियम, चीनी, सिमेंट, काच, कागज, रसायन, फिल्मे, माचिस, चमडी का सामान, आदी चेन्नाई में पेट्रोलियम परिशकरण शाला, सेलम में लोहे और स्पार का कारखाना, तथा उर्वरक के कारखाने नवीनितम उद्योग हैं क्या है हमारी चारों ओर? चारों क्या है हमारे चारों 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 ओर द्योगिक समूहन मुंबई पूने अद्योगिक प्रदेश अभी आप सुन रहे थे ये वारता वाचिका थी वंदिना रावत विशे संयोजक प्रोफेसर रामजन शर्मा, विशे संपादन आरपी मिश्र, आलेक, एसकी शर्मा, नर्मान संचालन प्रभुदयाल खट्टर, ध्वन्यंकन सतीश लाडे और दीपक पांडे, नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान इवं प्रसुती वंदना अरिमर्दन